तो चलिए दोस्तों चलते हैं, आज हम जान लेते हैं Number System में संख्या पद्धति में संख्याओं के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आल फार्मूला देखते हैं, संख्याओं कौन कौन सी संख्या होती है, उसके Definition क्या होते हैं, उसका प्रयोग क्या होता है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों देखते हैं। दोस्तों अगर मैं बात कर लूँ संख्या के बारे में, तो संख्याएँ जीरो कमा एक कमा दो कमा तीन कमा चार कमा पाँच कमा छः कमा सात कमा आठ कमा नौ, मतलब जीरो से लेके आपके नौ तक जो संख्याएं होती हैं, इन्हीं से मिलकर सारे जितने भी बड़ी बड़ी संख्याएं बनती हैं, जीरो से लेकर नौ तक की को मिलाकर ही संख्याएं बनती हैं। तो आपको बस इतना याद रखना हो गया कि जो भी संख्याएं होती है वो जीरो से लेकर नौ तक होती हैं, इन्हीं से मिलकर आपके बड़े बड़े संख्या बनती हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा है कि संख्या जीरो से लेकर नौ तक जिनकी सहायता से अन्य बड़ी संख्या बनती है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसमें सबसे नंबर पहली संख्या के बारे में, प्राकृतिक संख्या, उसे इंग्लिश में बोलते हैं Natural Number. तो दोस्तों देखते हैं प्राकृतिक संख्या होती क्या है। तो गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहा जाता है, जैसे एक दो तीन चार आदि। जैसा कि दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये परिभाषा आपको याद हो गया होगा कि गिनती की संख्या, जैसे कि कोई संख्या को और कोई वस्तु रखी हुई है उसको हम गिनते हैं, तो उसको हम किसी भी वस्तु को गिनेंगे तो एक से स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन आपका चार पाँच, ऐसे डॉट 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 करते कहाँ तक, इन्फिनिटी तक गिन सकते हैं। इसकी कोई लिमिट होती नहीं है कि कितना तक गिन सकते हैं। मतलब आज तक कोई बता नहीं पाया कि लास्ट संख्या, आपको प्रारंभिक संख्या कोई बता देगा कि प्रारंभिक संख्या जीरो से स्टार्ट होती है, लेकिन लास्ट संख्या कोई नहीं बता सकता कि लास्ट संख्या कौन सी अंतिम संख्या होती है, मतलब वो इन्फिनिटी तक होती है। तो प्राकृतिक संख्या आपको मालूम चल गया होगा कि प्राकृतिक संख्या उसे कहते हैं कि गिनती वाली संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं, जैसे एक से लेकर इन्फिनिटी तक। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अगली संख्याओं के बारे में। अगली संख्या है आपका पूर्ण संख्या, whole number. तो जान लेते हैं whole number होता क्या है। पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या या गिनती की संख्याओं को जीरो से प्रारंभ करने पर पूर्ण संख्या कहलाती है, जैसे जीरो से लेके आपके इन्फिनिटी तक। इसका कहने का मतलब ये चीज़ होता है, पूर्ण संख्याओं का मतलब ये होता है कि जैसे कि आपने जाना कि प्राकृतिक संख्या होती क्या है। प्राकृतिक संख्या आप कहाँ से स्टार्ट होती थी, एक से लेके dot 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 plus infinity तक होती थी आपके प्राकृतिक संख्या, ये आपका प्राकृतिक संख्या होती थी। ठीक है, तो उसका कहने का मतलब ये है कि whole number जो होता है पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या होता है कि जो प्राकृतिक संख्याओं में अगर मैं जीरो को सम्मिलित कर लूँ, जैसे अगर मैं जीरो एक दो तीन डॉट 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 इन्फिनिटी तक लिखूँ तो ये जो सीरीज बनेगी ये मेरी पूर्ण संख्या कहलाएगी। मतलब प्राकृतिक संख्या आपका एक से स्टार्ट होता था, एक से लेके प्लस इन्फिनिटी तक ये आपके प्राकृतिक संख्या कहलाती थी। लेकिन एक के आगे अगर मैं जीरो को सम्मिलित कर दूं तो जीरो से अब मिलाकर अगर जो मैं कहूँगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जीरो से स्टार्ट हुआ है और प्लस इन्फिनिटी तक गया है, ये सभी संख्या पूर्ण संख्या कहलाएंगे। तब अंतर आपको समझ में आ गया होगा प्राकृतिक संख्याओं में और पूर्ण संख्या में। तो अंतर बस इतना है दोनों में कि यह संख्या जीरो से स्टार्ट होती है और प्लस इन्फिनिटी तक जाती है पूर्ण संख्या, और प्राकृतिक संख्या जो होती है वो एक से स्टार्ट होती है प्लस इन्फिनिटी तक जाती है। ठीक है दोस्तों, तो मालूम चल गया होगा पूर्ण संख्या और प्राकृतिक संख्या। चलिए दोस्तों नेक्स्ट संख्या देख लेते हैं। नेक्स्ट संख्या आपका है पूर्णांक संख्या। पूर्णांक संख्या को इंग्लिश में कहते हैं इंटीजर नंबर। इंटीजर नंबर क्या होता है? शून्य सहित धनात्मक एवं ऋणात्मक प्राकृतिक संख्याओं के समूह को पूर्णांक कहते हैं। जैसा कि माइनस छः, माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, दो, फिर zero one two three four five six ऐसे दिया है। इसका कहने का मतलब यह है, पूर्णांक का इंटीजर का मतलब यह होता है आपका कि तमाम धनात्मक एवं ऋणात्मक संख्याओं के समूह को हम क्या कहते हैं, इंटीजर कहते हैं। मतलब आपका पूर्ण संख्या को अगर मिला दिया जाए इसमें, जैसे कि आप देख सकते हैं प्राकृतिक धनात्मक एवं ऋणात्मक संख्या, जैसा कि आप देख सकते हैं कि जीरो, एक, दो, तीन, चार, ये जो संख्या होती है ये सारी संख्या प्लस में होती है, ठीक है। और इधर जो संख्या होती है माइनस में होती है, minus one, minus two, minus three. तो इसका कहने का मतलब ये चीज़ है कि जीरो से लेके प्लस अनंत तक और माइनस से माइनस वन से लेके माइनस अनंत तक जितने भी संख्याओं का समूह होता है वो सारे के सारे संख्या आपके क्या कहलाते हैं, इंटीजर कहलाते हैं, पूर्णांक कहलाते हैं। चलिए दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि पूर्णांक संख्या किसे कहते हैं। तो चलिए इसके साथ बढ़ चलते हैं अगले संख्याओं के बारे में। चौथा संख्या जो आपका है वो है धनात्मक पूर्णांक किसे कहते हैं, पॉजिटिव इंटीजर। तो इसमें इसका परिभाषा यह है कि पूर्ण संख्या को धनात्मक पूर्णांक कहा जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं zero one two three four five six आदि, फिर zero plus one plus two plus three plus four plus five plus six आदि लिखा जा सकता है। इसका कहने का मतलब यह है कि धनात्मक पूर्णांक उसे कहते हैं, जैसा कि अब वो बताया था आपको कि जैसे कि संख्या जीरो हुआ, वन, दो, तीन, चार, ये जो संख्या है डॉट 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 कहाँ तक, इन्फिनिटी तक है। तो इन संख्याओं के आगे सिंबल आपका नहीं है, लेकिन प्लस यहाँ पे क्या होता है, छिपा रहता है, वो दिखता नहीं है। तो प्लस जो छिपा रहता है, तो जो भी संख्या है जिनके आगे प्लस छिपा हो वो सारी के सारे संख्याएं क्या कहलाएंगी, धनात्मक पूर्णांक कहलाएंगे, मतलब आपका पॉजिटिव इंटीजर कहलाएंगे। समझ में आ गया। तो चलिए दोस्तों बढ़ चलते हैं अगली संख्याओं के बारे में देख लेते हैं। संख्या जो पांचवा है वो है ऋणात्मक पूर्णांक, निगेटिव नंबर। तो धनात्मक संख्याओं के योज्य प्रतिलोम को ऋणात्मक पूर्णांक कहते हैं, जैसा minus one, minus two, minus three, minus six आदि। इसका कहने का मतलब यह चीज़ है कि अगर जैसा कि अभी बताया हूँ मैं कि धनात्मक पूर्णांक आपको धनात्मक पूर्णांक क्या था आपका जीरो वन दो, जिन संख्याओं के आगे प्लस छिपा रहता है, उसी का जस्ट उल्टा कि जिन संख्याओं के आगे अगर माइनस का चिन्ह लग गया, minus one minus two minus three minus four dot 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 minus infinity तक, जिन संख्याओं के अगर माइनस का चिन्ह लग गया वो आपके ऋणात्मक पूर्णांक कहलाएंगे, निगेटिव इंटीजर कहलाएंगे। तो दोनों अंतर आपको समझ में आ गया दोस्तों। तो चलिए इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले नंबर की ओर। अगला नंबर देखते हैं हम। अगला नंबर जो है वो है आपका, वो अगला नंबर आपका है परिमेय संख्या, Rational Number. परिमेय संख्या के बारे में आप लोग जानते हैं, वैसी संख्या जो एक पूर्णांक को दूसरे पूर्णांक शून्य को छोड़कर भाग देने पर प्राप्त होती है परिमेय संख्या कहलाती है। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं परिमेय संख्या होती क्या है। परिमेय संख्या कहने का मतलब ये चीज़ होता है, तो दोस्तों इसका कहने का मतलब ये चीज़ है कि एक पूर्णांक को लेकर, पूर्णांक का मतलब कि माइनस, पूर्णांक वो चीज़ होता है कि धनात्मक एवं ऋणात्मक, जैसा कि आप लोग जाने इसमें कि minus one minus two minus three और प्लस वन प्लस टू, ये सभी की संख्या जो है वो सभी पूर्णांक कहलाते हैं। तो कह रहा है कि एक पूर्णांक मान लीजिए कि मैं ले लेता हूँ यहाँ पे पी और दूसरा लेता हूँ क्यू पूर्णांक। तो कह रहा है कि जो ये पूर्णांक है ये अंश इसे बोलते हैं, ऊपर वाले पूर्णांक को अंश, नीचे वाले को हर। तो इसका कहने का मतलब ये चीज़ है कि दोनों पूर्णांक हो सकते हैं, लेकिन जो हर है ये हर जीरो नहीं होना चाहिए, सिर्फ जीरो चढ़ा कर कोई भी पूर्णांक हो सकता है, वो सारे की सारी संख्या कहलाएंगे आपके परिमेय संख्या है। ठीक है, मतलब जो हर है जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए और बाकी कोई भी पूर्णांक हो सकता है, उसे परिमेय संख्या कहते हैं। तो चलिए दोस्तों और चलते हैं आगे की ओर, आगे देख लेते हैं अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या जिसे Irrational Number कहते हैं, वैसी संख्या है जो वर्गमूल चिन्ह के अंतर्गत हो किंतु एक पूर्ण वर्ग न हो, उसे अपरिमेय संख्या कहते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कड़ी में तीन, कड़ी में पाँच, कड़ी में दो बटा सात, कड़ी में पाँच बटा सात इत्यादि। इसके कहने का मतलब ये चीज़ है कि अपरिमेय संख्या आपका कड़ी के रूप में होता है। ठीक है, कड़ी के रूप में होना चाहिए लेकिन पूर्णतः वर्गमूल नहीं होना चाहिए। जैसे कि आप अगर मैं नाइन लिख दूँ तो नाइन का वर्गमूल क्या होता है थ्री, तो ये आपका पूर्णतः वर्गमूल हो गया। अगर मैं ले लूँ आपका कड़ी में ट्वेंटी फाइव तो ट्वेंटी फाइव का वर्गमूल क्या होता है पाँच, तो ये पूर्णतः वर्गमूल है। तो इसलिए ये जो संख्या है ये परिमेय संख्या कहला गया है, क्योंकि पाँच के नीचे हम एक लिख सकते हैं। देखिए पी बाई क्यू के रूप में हो गया, दोनों पूर्णांक हो गए और मेरा जो हर है वो जीरो के बराबर भी नहीं है। तो इसका कहने का मतलब ये चीज़ होता है, परिमेय संख्याओं का मतलब ये होता है कि वो आप वर्गमूल में हो लेकिन पूर्णतः वर्गमूल नहीं हो। जैसे कि अगर मैं अंडर रूट सेवन ले लूँ, अब बताइए सेवन का वर्गमूल होगा नहीं होगा, तो जो सेवन ये संख्या है ये संख्या मेरी क्या कहलाएगी, अपरिमेय संख्या कहलाएंगी। अगर मैं बात कर लूँ अंडर रूट दो बटा सात की मैं बात कर लूँ तो अंडर रूट दो बटा सात की बात अगर मैं करूँ तो अगर दोनों नहीं, दो का वर्गमूल निकल सकता नहीं सात का वर्गमूल निकल सकता, इसलिए जो अंडर रूट दो बटा सात है इस संख्या जो अपरिमेय संख्या कहलाएंगे। तो अपरिमेय संख्या भी मालूम चला चल गया होगा आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ चलते हैं, अगला आठवां देखते हैं, वास्तविक संख्या, रियल नंबर। गणित में वास्तविक संख्या सरल रेखा के अनुदिश किसी राशि को प्रस्तुत करने वाला मान है। वास्तविक संख्याओं में सभी परिमेय संख्या जैसे पाँच में भिन्नात्मक संख्या है जैसे चार बटे तीन और सभी अपरिमेय संख्या है जैसे अंडर रूट दो और इतना वर्गमूल एक अपरिमेय बीज के संख्या शामिल है।
वास्तविक संख्या कहलाती है। इसका Definition मैं अभी इसको फाइंड कर रहा हूँ कि वास्तविक संख्या होता क्या है। वास्तविक संख्या का मतलब ये चीज़ होता है दोस्तों कि वास्तविक संख्या में आपका परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या दोनों संख्या आ जाती है। अगर मैं बात कर लूँ अंडर रूट दो बटा पाँच की और अंडर रूट अगर मैं बात कर लूँ एट की, अगर बात कर लूँ इसमें आपकी अंडर रूट थर्टी सिक्स की और बात कर लूँ इसमें पाई की और बात कर लूँ बाईस बटा सात की, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो अंडर रूट दो बटा पाँच है ये आपका अपरिमेय संख्या है, जो अंडर रूट एट है ये अपरिमेय संख्या है, जो छत्तीस है इसका वर्गमूल निकल जाएगा आपका छः, ये परिमेय संख्या हो गया। जो ये पाई होता है ये आपका अपरिमेय संख्या होता है, पाई का मान ही जो बाईस बटा सात है ये आपका परिमेय संख्या होता है। तो ये परिमेय और अपरिमेय संख्या दोनों संख्या अगर सम्मिलित कर दें तो उन सारी संख्याओं को हम कहते हैं वास्तविक संख्या। तो दोस्तों समझ में आ गया आपकी परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या को अगर मिला दें हम, परिमेय संख्या और प्लस अपरिमेय संख्या अगर दोनों को मैं मिला दूं तो सारी की सारी संख्या जो क्या कहलाएंगी, वास्तविक संख्या कहलाएंगे। ठीक है दोस्तों, Definition भी आप लोग पढ़ लिए होंगे, इसे नोट कर लीजिएगा आप लोग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट संख्या के बारे में चलते हैं। नौवीं संख्या, नौवीं संख्या अभाज्य संख्या, Prime Number. अभाज्य संख्या वे एक से बड़ी प्राकृतिक संख्या जो स्वयं और एक के अतिरिक्त और किसी प्राकृतिक संख्या से विभाजित नहीं होती है उन्हें अभाज्य संख्या कहते हैं। और लिखा है इसमें कि वे एक से बड़ी प्राकृतिक संख्या जो अभाज्य संख्या नहीं है उन्हें भाज्य संख्या कहते हैं। चलिए दोस्तों भाज्य और अभाज्य संख्या के बारे में मैं डिस्कस कर लूँ। इसका कहने का मतलब ये होता है, अभाज्य संख्या का मतलब ये होता है कि वो कोई संख्या जो एक से कटे और किससे कटे, आपका स्वयं से कटे, वो सारी की सारी संख्या क्या कहलाएंगे, अभाज्य संख्या कहलाएंगे। जैसा कि अगर बात कर लूँ मैं तीन की बात कर लूँ, पाँच की बात कर लूँ, दो की बात कर लूँ, तो ये जो दो हुआ, पाँच हुआ, तीन हुआ, ये जो संख्या है ये सिर्फ एक से कटेंगे या तो अपने खुद से ही कटेंगे और किसी संख्या से नहीं कटेंगे। ये सारी की सारी संख्या क्या कहलाएंगे, अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या वो संख्या होता है कि जो अन्य किसी भी संख्याओं से कट सकता है। जैसा कि अगर मैं बात करूँ नाइन ले लूँ तो नाइन वन से भी कर सकता है, नाइन खुद से भी कर सकता है, नाइन थ्री से भी कर सकता है। देख रहे हैं यहाँ तीन संख्याओं से कट गया। तो ये जो सारी संख्या होती हैं ये आपके भाज्य संख्या कहलाती हैं। तो भाज्य भाज्य में अंतर आपको समझ में आ गया। चलिए दोस्तों बढ़ चलते हैं अगली संख्या को और देखते हैं दसवीं संख्या जुड़वा अभाज्य, ट्विन प्राइम। उन अभाज्य संख्याओं के जोड़े को जुड़वा अभाज्य कहा जाता है जिसमें दो का अंतर हो, जैसे तेरह ग्यारह उन्नीस सत्रह। तो दोस्तों अभी मैं बता रहा हूँ, इसका कहने का मतलब है, इस परिभाषा को याद कर लीजिएगा आप लोग। इसका कहने का मतलब यह है, दिया था आपका तेरह ग्यारह सत्रह उन्नीस। जुड़वा अभाज्य का मतलब ये चीज़ हुआ कि वो संख्या दोनों तो अभाज्य होनी चाहिए, दो संख्या दोनों अभाज्य होनी चाहिए, लेकिन उन दोनों के बीच का अंतर कितना होना चाहिए, दो का। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं तेरह ग्यारह में दो का अंतर हुआ, यहाँ पे भी दो का अंतर हुआ, तो दो का अंतर होना चाहिए, लेकिन दोनों संख्याएं अभाज्य होना चाहिए। ऐसी संख्या हमेशा क्या कहलाती हैं, आ जुड़वा अभाज्य संख्या कहलाती हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। दस संख्याओं के बारे में आप लोग जान गए होंगे और इसको आप लोग स्क्रीनशॉट मार के अपने गैलरी में सेव कर सकते हैं याद करने के लिए। ठीक है, इसे लिखने में बहुत काफ़ी मेहनत लगा है दोस्तों, तो इसलिए इन सारी संख्याओं को आप लोग मैं बारी बारी से दिखा दे रहा हूँ।
इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट संख्या होती है। इन संख्याओं के बारे में आप जानेंगे तभी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे कि परिमेय संख्या होती क्या है, अपरिमेय संख्या। और इसमें बहुविकल्पी से क्वेश्चन इन संख्याओं के बारे में पूछता है d.el.ed और बीटीसी में, और अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछता है। इन संख्याओं को याद रखना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि संख्याएँ सभी हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, और कल मैं पढ़ाऊँगा आपको पार्ट एट मैथ के। आज मैं सोचा कि आज मैं डिस्कस कर लेता हूँ थोड़ा संख्याओं के बारे में, ठीक है दोस्तों, क्योंकि संख्याओं पर अधिकतर क्वेश्चन आते हैं तो इसलिए मैं सोचा कि आज बता देता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को जल्द से जल्द आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बीटीसी d.el.ed के सारे जो मॉडल पेपर आपके होते हैं और सारे क्वेश्चन जैसे पूछते हैं मैं सारा कराने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।